इस वीडियो को देखने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब आवस्य कर दीजिए बेल आइकन जो है उसको प्रेस कीजिएगा ताकि आगामी वीडियो के नोटे की किसन आपको तुरंत प्राप्त हो सके अब देखें प्रसन ही उठता है कि ये दूरदर्सी क्या होता है तो देखें वित्रों नाम से इसपश्ट है दूरदर्सी मिन्स ऐसा उपकरण जो दूर की वस्तुमों को इसपश्ट रूप से दिखा सके उसे ही क्या कहा जाएगा दूरदर्सी कहा जाएगा तो कहने कर्थ ये हो गया दूरदर्सी जो है वह प्रकासी को करण होता है जिसकी सहायता से दूर इस्थित वस्तुमों जैसे ग्रह, तारे, चंद्रमा, आदी को इस पश्ट रूप से देखा जा सके क्या कहलाएगा दूरदर्सी कहलाएगा अब ये दूरदर्सी जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं मित्रों एक तो होता है अपवर्ती प्रकार का दूरदर्सी अपवर्ती दूरदर्सी और दूसरा जो है ये होता है परावर्ती प्रकार का दूरदर्सी आप प्रसन यूगता है कि अपवर्ती दूर दर्शी तो क्या होता है और परावर्ती प्रकार का दूर दर्शी क्या होता है इनका अध्यन हम इस वीडियो में करेंगे तो देखें मित्रों दूर दर्सी की परिभासा सबसे पहले वह प्रकासी कुपकरण जिसकी सहयता से दूर इस्तित वस्तों जैसे ग्रह, तारे, चंद्रमा, आदी को इस पश्टूप से देखा जा सकी दूर दर्सी कहलाता है आप देखिए अब जो हम धिल करने वाले हैं ये करेंगे अपवर्ती प्रकार का दूर दर्सी तो देखिए पहला आता है अपवर्ती दूर दर्सी इसे हम कहेंगे रिफ्रेक्टिंग पैलिस्कोब आप देखिए मित्रों प्रसन ये उठता है कि अपवर्ती दूर दर्सी किसे कहेंगे तो देखिए वह है प्रकासि कुप करन जिसकी सहयता से दूर इस्तित वस्तों को इस पश्टूप से देखा जा सके लेकिन इस दूर दर्सी में दो उत्तर लेंसों का प्रियोग किया जाता है इसमें कितने उत्तर लेंस होते हैं दो उत्तर लेंस होते हैं और यह किस घटना पर आधरित होता है नाम से इस पश्ट है यह अपवर्तन के घटना पर आधरित होता है तो देखे मैं इसकी आपे परिभासा लिख रहा हुँ ध्यान दीजिएगा तो देखे मित्रों परिभासा होगी दो उत्तर लेंसों के संयोजन से बना वह प्रकासिक उत्तरण जिसकी सहायता से दूर इस्तित वस्तों को इस पश्ट रूप से देखा जा सके क्या कहलाएगा आपका आपको वरतन की घटना पर आधारित होता है अब देखे हम अध्यन करते हैं इसकी बनावट का किसकी इस प्रकार से होती है तो देखे मित्रों इसकी बनावट भी संयुक्त सुक्सम दर्सी की भाते ही होती है अंतर इसमें इतना होता है कि संयुक्त सुक्सम दर्सी में तो वस्तू की और जो लैंस होता है वो कम फोकस दूरिवय छोटे द्वारका होता है जबकि खबोली अपवरतक दूर दर्सी में जो वस्तू की और जो लैंस होता है ये अधिक फोकस दूरिवय बड़े द्वारका होता है तो देखें मित्रों इसमें क्या होता है इसमें धातू की एक बेलनाकार नलीका होती है इस नलीका के एक सिरे पर आधिक रस्यक लेंस या ओग्जेक्टिव लेंस भी कहा जाता है तो इसको किसे प्रतशित करेंगे ओसे इस नलीका के दूसरे सिरे पर एक अन्य नलीका फिट होती है जिसके उपर कम फोकस दूरी वैर छोटे द्वारक का एक अन्य उत्तर लेंस लगा होता है देखें मित्रों इसके अभी नेत्र लेंस या आई लेंस भी कहा जाता है इसको इसे प्रदर्शित करते हैं और इस लेंस को हम दंडिय चक्र या दंटूर चक्र विवस्ता की द्वारा आगया पीछे खिसका सकते हैं अब देखें मित्रों यह हो गई इसकी बनावट अब कार ये भी दियोर अनंत भी तुरंत देखिएगा देखो ये जो उपकरण होता है ये अनंत दूरी के उपर इस्तित वस्तों को इस पश्टूप से दिखाने में हमारी सहयता करता है तो मान लिया ये कोई वस्तू है यहां पर अनंत की उपर इस्तित है तो देखों जब अनंत दूरी पर इस्त तो देखिए यहां से इसका अपवर्दन होगा और अपवर्दन होगा तो यह इस प्रकार से यू मुड़ेगी और यह दोनों प्रकास की किरने इस बिंदू के उपर मिलेगी तो कहने कार्थ यह हो गया अनंत दूरी के उपर इसकी तुवस्कों का जो प्रतिविंब है वो कहा अब बनेगा फोकस के उपर बनेगा एडैस बीडैस के उपर बनेगा जो वास्त्विक वैर उल्टा होगा अब देखिए वित्रों यह जो प्रतिविंब है यह इस लैंज के लिए आभासी बिंब का गाम करेगा तो अब हम इसको दंतुर चक्र व्यवस्ता की द्वारा आग दलने वाली प्रकास की किरणे जब नेत्र में प्रवेश करती हैं तो देखे मित्रों इन किरों को पीछे की और बढ़ाने पर यह एडबल डैस बीडबल डैस से आती हुई प्रतित होती है तो करने कार्थ यह हो गया कि यह जो आनंत दूरी के उपर इसकी जो वस्तु है इस देखे यह प्रतितित प्राक्त हो गया एडबल डैस बीडबल डैस के उपर तो एक बार फिर से ध्यान देना इसकी बनावट इसमें धातों की एक बेलनाकार मली का होती है जिसके एक सेरे पर अधिक फोकस दूरी है बड़े द्वारा का एक उप्तल लेंस लगा होता है यह वस्तू की ओर होता है आता है इसे अभी द्रश्यक लेंस भी कहा जाता है दूसरी सिरे पर एक अन्यन लिगा पिट होती है जिस पर कम फोकस दूरी वा छोटे द्वारा का एक अन्य उत्तर लेंस लगा होता है यह लेंस नेतर की ओर होता है अता इस लेंस को अभी नेतर लें जा से अन्द मुरि पर इसकी तवस्तू से आने समानांतर प्रकास के इरणे इस लेंज के ओपर आपकि भोगी होती हैं इस लेंज के लिए पॉस्तू भानान्द से ओपर और इवे पर आज़ी Jeśli के ऐस फोकस Пेंद वाजी के सरेय संक्राया थे और चाहिए से अब ये जो प्रतिविंब है ये इस लेंज के लिए आभासी जिंब का काम करेगा तो इसको आगया पीछे खिसका करके इस प्रकार से सैट करेंगी कि आभासी बिंब इसके प्रकासी केंद्र और प्रथम फोकस के बीच आजाए जैसे ये प्रकासी केंद्र और प्रथम फोकस क बीच आता है और इसे निकलने वाली प्रकास की किरने जब नेत्र में प्रवेश करती हैं तो पीछे की और बढ़ने पर यह डबल डैस, बी डबल डैस से आती हुई प्रतित होती है तो देखें मित्रों आनंद दूरी के उपर इसकी तुवस्तों का प्रतिविम कहांबर प्राप्त होगा ए डबल डैस से बी डबल डैस के उपर तो यह जो देखें यहां से यहां तकी जो दूरी है यह हो जाएगी यूपी तो ऐसा कीजिएगा इसका स्क्रेंट सोट लेजिएगा फिर हम आगी इसकी बनावट में चलते हैं तो देखी मित्रों बनावट में इसमें धातुकी बेलनाकार नलीका होती है यह होती है धातुकी बेलनाकार नलीका इस नलीका की एक सिरे पर अधिक फोकस दूरी वर बड़े द्वारत का एक उतल लेंग्स लगा होता है यह लेंस वस्तु की ओर होता है आता है इसे अभी द्रसक लेंस O कहा जाता है इस नलीका के दूसरी सिरे पर एक अन्य नलीका फिट होती है यहां पर देखे एक अन्य नली का लगी होती है जिस पर कम फोकस दुरीवा छोटे द्वारक का एक अन्य उत्तर लेंस लगा होता है यह नेत्र की ओर होता है आता इसे अभी नेत्र लेंस ए कहा जाता है इस अभी नेत्र लेंस को आगिया पीछे खिसका सकते हैं इस व्यवस्त इसको मैंने अंडरलाइन कर दिया है तो देखें इसका स्क्रेंसोट लेकर के एजट इस नोटस में उतारिएगा फिर हम चलते हैं इसकी कारिये विधी वैसिद्धांग में तो देखें नित्रोकारिय विधी में जब अनन्त दूरी पर इसकी के दौरा यहां इस्तित्वस्तों को प्रतिविम्ब एडैज जो है वह इसी लैंस कि फोकस के ऊपर बनाया जाता है तो कहने कार्थ यह हो गया, यहां से यहां तक ही जो प्रतिविंब की जो दूरी है, वो किसके बराबर में होगी, आप भीत रसेक लेंज की फोकस दूरी के बराबर में होगी, आप देखो यह जो प्रतिविंब बना है, यह प्रतिविंब इस लेंज के लिए किसका काम करेगा आभासी विम्प का तो अब हम दंतूर चक्र व्यवस्ता के द्वारा अभी अहीं प्रति विम्प अभीनेत्र लैंज के लिए आभासी विम्प का कार्य करता है आता है दंतू चक्र विवस्ता के दोरा अभी नेत्र लैंस को आ गया पीछे खिसका कर इस प्रकार समायोजित किया जाता है कि यह है अभासी इसकी प्रकासी केंद्र इसके अभी नेत्र लैंस के प्रकासी केंद्र वै प्रथम फोकस के बीच आ जाए अब जैसे ही यह अभासी प्रतिविंब ए डबल डैस बी डबल डैस पर प्राप्त होता है तो देखें इसका एज़ेटीज स्क्रेंशोट लेजिएगा फिर हम से लेए इसके आवर्धन छंता में आप देखेंगा नेक्स आता है इसे टोपी का पॉइंट आता है आवर्धन छंता देखें मित्रों आवर्धन छंता क्या होती है तो मैंने आपको आवर्धन छंता के बारे में बता दिया है कि प्रतिविंब जो बनेगा वो बिंब के तुलना में कितना गुना बढ़ाया करेंगे हम परिभासि करेंगे कि पर्ति दवराजोंमेतर के उपर कुण बनता है जी कहलती है तोे चलमता करते हैं उसको तो प्रजेंट करते हैं बीटा से और देखो मित्रों यहां जो वस्तु नेत्र के साथ जो बनाएगी जो दर्शन कुन बनाएगी उसे हम रिप्रेजेंट किसे करेंगे अलफा से तो ध्यान देना जब यह कुन आपका अलफा है तो यह कुन भी अलफा ही होगा क्योंकि यह इसका इसका अपोजिट वर्टेकल आइगल है तो देखें मित्रों यहां पे इसकी परिभासा लिखते हैं क्या कि परती बिंब के दुआरा नेत्र पर बने कुन का अनुपात ही क्या कहलाएगे आवर्धन चंता लेकिन अगर हम संयुक्त सुक्सम दर्सी की बात करें तो उसमें आ इसकी परिभासा लिख देता हूं ध्यान दीजी तो देखें नित्रों परिभासा परती बिंब के दुआरा नित्र पर बने कुन बीटा वै बिंब के दुआरा नेत्र पर बने कुन अलभा का अनुपात आवर्धन चंता कहलाती है इसे एम से परदर्शित करते हैं तो देखे बिटा परिभासा के उपने हम क्या लिख सकते हैं एम इसकल्टों प्रति विम्ब के द्वारा नेत्र पर बने कुन वे विम्ब के द्वारा नेत्र पर बने कुन का आनुपाथ तो देखो मैं इसको इस प्रकार से देख सकता हूँ यदि अलभा वे बीटा अत्यांत छोटे कुन होतो देखें यदि अलफा और बीटा अत्यान तो छोटे कून है तो अलफा लगभग इसके बराबर में होगा तैन अलफा की वे बीटा लगभग इसके बराबर में होगा तैन बीटा के बराबर में होगा तो यहाँ पे रखते हैं तो देखें एम बराबर में क्या होगा तेन बेटा अकोन में तेन अल्ठा अब देखें मित्रों यहाँ पे तेन अल्ठा और तेन बेटा की value हमें ग्यात नहीं है तो इसकी value हम ग्यात कहां से करते हैं? डाइगराम से तो देखिए, चुकि तेन बेटा देखें तेन बेटा का जो मान है वो क्या आएगा? देखो में तो यह जो त्रीभुज है और यह जो त्रीभुज है यह सम्रूप त्रीभुज है तो सम्रूप है तो देखो हम इसके तुलना इस वाले त्रीभुज के साथ करेंगे यानि कि A-B-E कि तुम ना किसे करेंगे A-B-O से तो देखें 10 बिटा इस गर्टो क्या होगा लंब बटा में आधार तो लंब तो हो जाएगा आधार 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 क्या हो जाएगा A-E तो देखो मैं इसको इस प्रकार से दिख सकता हूँ A-B-E यह आधार से बिंब का कान करेगा इसके लिए तो यहां से यहां तक की दूरी क्या हो जाएगी U-E लेकिन हम यह जानते हैं कि बिंब दूरी रिनात्मक होती है तो यह हो जाएगा माइनस का U-E वे टैन अलफा टैन अलफा का देखो मान तैन अलफा कोन के सामने की बुझा लंब हम नहीं देख सकते क्योंकि यह आननत दूरी के उपर है तो हम यह वाला लेते हैं इसके सामने का कोन यह भी अलफा होगा इसके सामने की बुझा यह लंब और यह बुझा होगी आधार तो देखें यहां पे होगा A-B-A-O तर्पण में दूरियां हम दरपण के दूर से मापते हैं। उसी प्रकार से लेंच में प्रकासी केंद्र से मापेंगे। अग यह दूरी मापने के लिए देखो हमें एक्स-क्स क्यों चलना होगा। आप तीत किरण की दिसांग चलना होगा। तो ये दुरी धनात्मों होगी तो V0 का मान हम किसके बराबर में रख देते हैं F0 के बराबर में रख देते हैं आप देखें वित्रों इन दोनों का मान कहा रखते हैं समी करण 1 में तो यहां लिखते हैं समी करण 1 से तो क्या मान प्राप्त होगा M बराबर में 10 Vita का मान क्या है A डैस B डैस अकून में माइनस U E अकून 10 αलफ़ का मान क्या है A डैस B डैस अकून में F note देखो इसे एक कैंसिल M इस कल्टू क्या होगा माइनस का F note अकून में U E तोकि यह उपर चला जाएगा जिरू समीगरण प्राप्थ हुआ है तो यह है खगोलिय अपवर्थक दूरदर्सी की आवर्धन चंता का समीगरण है तो यहां दिखते हैं समीगरण दूरदर्सी या अपवर्थक दूरदर्सी की आवर्धन चंता का समीगरण है तो देखो ये तो आया है सामाने इस्थति में आब हम इसकी दो इस्थतियों का ध्यन कोर करेंगे तो पहले इसका स्क्रीं सोट लेकर कि इसको as it is उतारे नोट्स में फिर हम इसके दोनों इस्ततियों में चलते हैं और ध्यान दीजिये मित्रों यदि आपको ये टोपिक समझ में आ रहा है टोपिक अच्छा लगा है वीडियो अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब और लाइक करना ने भूले आप देखिए पहली स्थिया आती है जब अंतिम प्रतिविंब इसपश्ट द्रश्टी के नियूंतम दूरी के उपर प्राप्त हो तो देखो मित्रों यहाँ पर बिल्म तो इसपश्ट द्रश्टी के नियूंतम दूरी के उपर हो नहीं सकता लेकिन प्रतिविंब तो इस लेंगे से यहांसे पर्तिभि में की दुरी मापने के लिए हमें एकस डैस एकस रहा हち सब्सक्राइब और डी आएगा तो देखें में 3d सब्सक्राइब और टो देखें गुच देखें लैंस समीकर्ण टे लैंसी सब्सक्राइब का प्रियोग करने पर प्राप्त होता है तो मैं इसको लिख सकता हूँ F E V E और U E आप देखिए जिन पर इपाथी प्रिप्ट करते हैं 1 बटा F E बराबर 1 बटा V E V E का मान हम यहां पर क्या रखेंगे माइनस B माइनस 1 बटा बिंग की दूरी रिनात्मक होती है इससे यह कैंसिल तो देखें मित्रों यहां से हम 1 बटा U E का मान प्राप्त कर लेते हैं या फिर देखो समीकरन जो 2 प्राप्त हुआ था वो यह था M is greater to F 0 टपोन में U E माइनस F 0 टपोन में U E और यहां पे है 1 बटा U E तो इसको एपनोट अपोन U E में कनवर्ट करने के लिए क्या करते हैं दोनों और F 0 से गुना कर देते हैं तो देखें दोनों और F 0 से गुना करने पर कीजिए मित्रों सरले से तो देखें F 0 अपोन F E is greater to F 0 अपोन माइनस D प्लस F 0 अपोन में U E अब इसका मान प्राप्ट कर लेते हैं तो देखें F 0 अपोन में U E is greater to इसको हम पक्सांत्रित करेंगे तो F 0 अपोन F E as it is रहेगा इसको पक्सांत्रित करेंगे इधरा के प्लस का भुज आएगा F 0 अपोन में D आप देखें इन दोनों से हम F 0 अपोन में F E कोमन लेते हैं तो इसका भार इसमें देगे तो यहाँ पे एक आएगा और जब इसका भार इसमें देगे तो देखो कि इसका भार इसमें देते हैं F 0 अपोन में D दिवाइड वाई F 0 अपोन में F E तो देखो मित्रों यह तो जाएगा उपर और यह आएगा नीचे तो इससे यह कैंसर तो यहां पर क्या बचेगा आपका F की अकोन में D बचेगा किसका माम आ गया यह यह आ गया F not अकोन में U E का अब समीकरण 2 में रख देते हैं यह मान तो देखें समीकरण 2 से M is well to minus, देखो minus तो as it is रहेगा दो में और F not अकोन में U E की स्थान पे हम यह रख देते हैं F not अकोन F E into 1 plus F E upon में D तो samीकरण जो तीन है यह उसी स्थिमे आवर्धन छंटा का समीकरण है जब अन्तिम पर्तिविव इस पश्ट द्रश्टिकी नूंतम दूरी पर प्राक्त होता हो अब देखो इसी स्थिमें नलीका की फुल लंगाई नलीका की फुल लंगाई तो देखें मित्रों नालेका के लंबाई से ताफ्रिया हैं, इसी स्तते में अभी द्रश्यक लेंग से बीच की कुल दूरी, और इस कोल दूरी का जो मान है, किसके बराबर में होगा, F0 क्लस में UK के बराबर में होगा, तो करने का थी हो गया, L is correct हो जाएगा, F0 plus में UT, तो देखिए, इसका screen suit लेकर कि इसको as it is notes में उतारे हैं, फिर हम इसके second condition के बारे में अद्धिन कर देखिए. अब देखिए second condition आती है, जब अंतिम प्रतिविम्ब अनन्थ पर प्राप्त हो, तो देखिए मित्रों, अंतिम प्रतिविम्ब अनन्थ के उपर प्राप्त होगा, तो देखो इसके लिए आपको डायग्राम अलग से बनाना होगा, जो मैंने आपे बना रखा है, देखो अंति इसकी बार जो fe है वह यहीं पे होगा तो ue का मान इसकी बराबर में इसकी बराबर में होगा नलीका की कुल लंबाई का मान क्या आएगा इसी स्थती में नलीका की कुल लंबाई तो देखें मित्रों इसी स्थती में नलीका की जो कुल लंबाई है वो आएगी यहां से यहां तक की दूरी F0 प्लस में F2 तो देखिए L इस गल्टू हो जाएगा F0 में FE और ध्यान रहे इस समीकरण पर आधरित कई कबार एक्जाम में नूमरीकल पूँच लिया जाता है तो इसका as it is screen suit लेजिए फिर हम दूसरे दूरदर्शी में सकते हैं जो last and final topic होगा इस सेक्टर का अब देखिए मित्रों दूसरा आता है परावर्ती प्रकार का दूरदर्शी या reflecting type telescope देखिए क्या होता है परावर्तक दूरदर्शी तो देखे इस दूरदर्सी का काम भी वो ही होता है जो अपवर्ती दूरदर्सी का होता है लेकिन इसमें अंतर क्या है नित्रों देखो इसमें परावर्ती दूरदर्सी में अभी द्रशक लेंज की स्थान पर अभी द्रशक दरपन का प्रियोग किया जाता है और अभी के रूप में आउतल दर्पन का प्रयोग किया जाता है परावर्तं के सिद्धानत पर आधरित होता है इसका विष्कार वैग्यानिक न्यूटन ने किया था अता इसे कैसी ग्रेमियन या न्यूटन का परावर्तक दूर दर्शी भी कहा जाता है आप प्रसन ये उटता है कि जब हमारे पास अपवर्तक दूरदर्सी है तो परावर्ती दूरदर्सी का उपयोग क्यों किया जाता है क्या कारण है फिर परावर्तक दूरदर्सी प्रियोग में लेना क्यों आउशक है तो देखे मित्रों परावर्तक जो दूरदर्सी है ये अ प्रतिवेब प्राप्त होता है और इसके कुछ बुन है कि इसके कारण क्या है कि ये क्यों स्रेश्ट है तो इसका अध्यन हम इसी टोपिक में करेंगे तो ध्यान दीजिएगा मैं इसकी यहाँ पर परिवासा लिख देता हूं तो देखें मित्रों वह दूर्दर्शी जिसमें अभी द्रश्यक लेंग्स की स्थान पर अभी द्रश्यक दर्पन या आउतल दर्पन का प्रियोग किया जाता है परावर्तक दूर्दर्शी कहलाता है तथा यह है परावर्तन की घर्दना पर आधरित होता है देखो इसका वि आप आती है इसकी बनावट, तो देखें, मित्रो इसकी बनावट किया किस प्रकार से होती है तो देखू, इसमें अभी द्रशक दर्पन की रूप में आउतल दर्पन का परियोग किया जाता है जो एक चोडि नलीका के दूनों किनारों के रूपर इस्थित होता है और देखें यहां जो नेत्रिका लगा होता है इस नेत्रिका के ठीक सामने यानि कि ननीका की दूसरी सिरे की और दीत्यत दरपन की रूप में उपतल दरपन का प्रयोग तिया जाता है तो देखें यह हो गई इसकी बनावट अब आती है कारिये विद्यो और सिदांत तो सब्सक्राइब और सिलिग तो इस चित्याय सिद्यों के आतीता है गजही याँ जो आत Craft प्रदिम्ब क्वर्श को में चैनगेला और सभाउट शारी से उतर्क होता है तो देखें मैं आप इसकी बनावट लेग देता हूँ फिर कार्य विध्य और सिद्धान समझे ले तो देखे मित्रो बनावट में इस दूप दर्से में अपित्रशक दरपन के उप में अवतल दरपन का प्रयोग किया जाता है जिसे प्रात्मिक दरपन भी कहा जाता है जो चोड़ी नलीका के दोनों किनारों के उपर लगा होता है ताथा नेत्रिका के ठीक सामने नलीका के दूसरी सिरे पर एक उतल दरपन लगा होता है जिसे दिट्यम दर्पन भी कहा जाता है तो देखे इसका एज़ेड़ी स्क्रीन सोट लीजिए फिर हम कार्ये विधी में चलते हैं तो देखे मित्रों कार्ये विधी में जब अनंद दूरी पर इसके त्वस्तों से चलने वाली समांतर प्रकास की किरणे आउतल दर्पन पर आप्तित होती है तो यह दर्पन इन किरणों को परावर्तित कर देता है अब यह किरणे मिलने से पूर्व जब उतल दर्पन के उपर आप्तित होती है तो यह इने नेत्रिका के उपर फोकस कर देता है अब देखें वित्रों इस परावर्तक दूरदर्सी के बूँन क्या क्या है कि परावर्तक दूरदर्सी जो है ये अपरतक दूरदर्सी के तुर नामी स्रिष्ट क्यों है क्या कारण है तो देखें इससे प्रतिविम्ब चंग के लवा इस पश्क प्राक्त होता है इसमें वरण भी पथन का दोस नहीं होता है वरण भी पथन का आश्य ये है कि जो की जो तेवर्ता इसमें बिम्ब की होती है वो की वो ही तेवर्ता प्रतिविम्ब की होती है आर्था जो इस ट्रेक्चर जो आकरती बिम्ब की होती है वही इस ट्रेक्चर परती बिम्ब की होती है इसमें गोलिय भी पथन का दोस्त नहीं होता है और इसके आवरधन चंता जो है यह अधिक होती है जिसका मान M is going to F note upon में FE होता है तो देखे मित्रों इसी के साथ यह जो चैप्ट है इनका धिन करने के लिए आप मेरे साथ लगातार बने रहे और एक बार फिर से यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को बराबर मात्रा में सेयर करते रहे धन्यवाद